Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देखा, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Group-D, NTPC और RRB JE की अपकमिंग वैकेंसी के बारे में। देखो, अभी तक आपको दो वैकेंसी का तो पता लग चुका है, या आप कह सकते हैं कि तीन वैकेंसी का आपको पता लग चुका है, जिसमें एएलपी की आपको पता है आ, कि छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी आई है। उसके बाद अगर बात करें टेक्नीशियन के, नौ हज़ार के अराउंड पदों पर वैकेंसी आनी है, ये भी ऑफिशियली railway ने बताया है। और उसके अलावा आपको आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई का पता है कि दोनों को मिलाकर बाईस सौ पचास पदों के करीब आपकी वैकेंसी आनी है। तो इन डाटा को देखते हुए यहाँ पर हम Group-D, NTPC और JE का एग्जैक्ट एनालिसिस निकालने वाले हैं। और यहाँ पे कितनी वैकेंसी आपको आ, दो हज़ार चौबीस में Group-D की, NTPC की और JE की देखने को मिल सकती है। देखो, जब नंबर ऑफ वैकेंसीज का थोड़ा सा आइडिया होता है तो आपको प्रिपरेशन करने में भी थोड़ी आसानी होगी, जब आपको पता होगा कि कहाँ पे आप फाइट कर सकते हैं, कहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा रहेगा। तो इस वीडियो में बेसिकली हम प्रीवियस को देखते हुए और साथ ही जो अभी आ, प्रेजेंट का सिनेरियो है इसको एनालाइज करेंगे और देखेंगे कि Group-D, NTPC और JE की कितने पदों पर वैकेंसीज आपको दो हज़ार चौबीस में देखने को मिल सकती है। तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखें और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फ्रेंड्स, अगर आप railway के किसी भी Exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये तो पता ही होगा कि रीजनिंग और मैथमेटिक्स का जो पोर्शन है वो लगभग सभी एग्जाम्स में सेम ही रहता है। तो अगर आप रीजनिंग और मैथमेटिक्स की बहुत बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो किरण पब्लिकेशन की तरफ से रीजनिंग और मैथमेटिक्स के लिए दो बुक आती हैं। मैथमेटिक्स में दस हज़ार क्वेश्चन और रीजनिंग वाली में आठ हज़ार सात सौ क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। नाइनटीन नाइनटी सिक्स से लेकर अभी तक जितने Exam हुए सभी के क्वेश्चन यहाँ पर चैप्टर वाइज और टाइप वाइज अरेंज किए गए हैं विद सॉल्यूशन। अगर आप लोग railway का कोई भी Exam देना चाहते हैं तो ये दो बुक आपके लिए सफिशियंट है, आपके नज़दीकी बुक स्टोर पर इजीली अवेलेबल भी है और इससे आप लोग कंप्लीट तैयारी अपने railway एग्जाम्स की कर सकते हैं। साथ ही आप लोग इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। तो देखिए, वैसे तो railway का जो प्रेडिक्शन है वो करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है, लेकिन फिर भी मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि आपको सारी चीज़ें समझाऊं। सबसे पहले बात करते हैं देखो एएलपी की। एएलपी की अगर लास्ट वैकेंसी की बात करूं दो हज़ार अट्ठारह की, तो लगभग सत्ताईस हज़ार सात सौ पचानवे पदों पर ये वैकेंसी आई थी। और अभी अगर आप वैकेंसी की बात करें तो ये आपकी लगभग छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी है। तो इसको अगर हम पुरानी वैकेंसी को अगर हम पाँच से डिवाइड करें तो लगभग यही फिगर निकल के हमारे पास आ जाएगा पाँच हज़ार फाइव फिफ्टी नाइन, ये फिगर निकल के आता है। यानी कि लगभग यहाँ पर आ, पांचवा जो भाग है वैकेंसी का वो एएलपी में हमें इस बार देखने को मिला है। अब बात करते हैं टेक्नीशियन की। टेक्नीशियन की अगर मैं बात करूं दो हज़ार अट्ठारह में जो वैकेंसी आई थी वो छत्तीस हज़ार और पाँच सौ छिहत्तर पदों पर आई थी। और अभी railway ने बताया है कि लगभग नौ हज़ार के अराउंड यहाँ पर पदों पर वैकेंसी आएगी। तो इसको भी अगर हम चार से डिवाइड करते हैं तभी हमें लगभग ये फिगर देखने को मिल जाता है नाइन वन फोर फोर, और इतनी वैकेंसी railway ने बताई है। यानी कि यहाँ पर जो है वैकेंसीज का चौथा भाग इस बार देखने को मिला है, यानी कि वन फोर्थ जो वैकेंसी है वो पुरानी वैकेंसी के कंपैरिजन में इस बार आई है। अब इसी आधार पर अगर हम बात करते हैं आरपीएफ कांस्टेबल की, आरपीएफ कांस्टेबल के बारे में भी आपको पता है लगभग दो हज़ार पद बताए गए थे जो नोटिस सामने आया था, और लास्ट वैकेंसी थी आठ हज़ार छः सौ उन्नीस। ठीक है, तो अगर हम इसको निकालें तो ये बैठेगा लगभग चौथा भाग, चौथा भाग इसका बैठेगा लगभग इक्कीस सौ चौवन। और ऐसा ही railway ने बताया कि लगभग दो हज़ार के अराउंड वैकेंसी आएंगी। बात करें अगर हम लोग एसआई की, आरपीएफ एसआई की अगर हम बात करते हैं तो लास्ट वैकेंसी 1120 पदों पर आई थी और इस बार 250 पद बताए जा रहे हैं। तो इसको भी अगर हम लगभग 5 से डिवाइड कर देते हैं तो 224 या अगर 4 से डिवाइड करेंगे तो वही फिगर आ जाएगा। यानी कि आप लोगों ने यहाँ पर इन चारों वैकेंसी से क्या देखा कि जो 2018 की जो पुरानी वैकेंसी है उसका या तो वन बाई फोर्थ वैकेंसीज देखने को मिल रही है या वन बाई फिफ्थ वैकेंसी हमें देखने को मिल रही है। अब इसके आधार पर अगर हम यहाँ पर देखना चाहें RRB JE को, ठीक है, RRB JE की अगर वैकेंसीज की बात करें तो लास्ट वैकेंसी जो है तेरह हजार चार सौ सतासी पदों पर आई थी। तो अगर आप इसका वन फोर्थ निकालते हैं, 4 से इसको भाग करते हैं तो लगभग तैंतीस सौ इकहत्तर वैकेंसीज निकल के आती हैं। और यहाँ पर अगर आप इसको थोड़ा सा ज़्यादा भी इंक्रीज करें तो 4000 के अराउंड पदों पर आपको ये वैकेंसी देखने को मिल सकती है प्रेजेंट सिनेरियो के अनुसार। अब इसी आधार पर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर Group-D की, तो देखो Group-D से सबसे ज़्यादा उम्मीद रहती है स्टूडेंट को। Group-D की लास्ट वैकेंसी 1 लाख पदों पर आई थी, ठीक है, और क्योंकि यहाँ पर Group-D की वैकेंसी सबसे ज़्यादा आती है बाकी वैकेंसीज के कंपैरिजन में, और ज़्यादा Post भी यहाँ पर क्रिएट होती है, प्रमोशंस लगातार होते रहते हैं एलडीसी जीडीसी के द्वारा, तो यहाँ पर वैकेंसी ज़्यादा आने के चांसेस इन सभी Post में हैं। तो इसका अगर हम तीसरा भाग भी निकालते हैं, वन बाई थर्ड भी निकालते हैं, तो लगभग तैंतीस हज़ार प्लस वैकेंसी आपको Group-D की देखने को मिल सकती है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं NTPC की, तो NTPC की लास्ट वैकेंसी आई थी लगभग पैंतीस हज़ार पदों पर, और इसका भी अगर वन थर्ड निकालते हैं तो लगभग ग्यारह हज़ार छः सौ छियासठ बनता है, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा भी आप ले लें तो बारह हज़ार के अराउंड पद आपको ये देखने को मिल सकते हैं। प्रेजेंट सिनेरियो के अनुसार अगर देखा जाए तो जैसे हम बात करें एएलपी की छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी आई है, टेक्नीशियन के लगभग नौ हज़ार पदों पर वैकेंसी, और अगर बात करें कांस्टेबल और एसआई की तो ये बाईस सौ पचास पदों पर दोनों का आपको पता है। और उसके अलावा अगर हम बात करें JE की तो JE के लगभग जो है चार हज़ार या पैंतीस सौ के अराउंड आपको पद ये देखने को मिल सकते हैं। मैंने आपको इन्फॉर्मेशन पूरी दी है, पूरा मैंने आपको डाटा एनालाइज करके दिखाया है। Group-D की अगर मैं बात करूं तो लगभग तैंतीस हज़ार प्लस वैकेंसीज रहेंगी, और मान के चलो कि Group-D में ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। NTPC की बात करें तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ से लेकर बारह हज़ार के बीच में ये आपका फिगर रह सकता है। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों ने यहां तक देखी होगी, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।